Assalam-o-Alaikum दोस्तों, welcome to Abu Bakar three D jewellery design. So दोस्तों, matrix नाइन की आज के इस क्लास के अंदर हम rendering के बारे में सीखेंगे कि पीस को बनाने के बाद रेंडर कैसे किया जाता है, ठीक है। क्योंकि जो rendering की जो एक ऑप्शन है और ये बहुत अहम किरदार अदा करती है हमारे काम के अंदर, क्योंकि जो rendering की ऑप्शन है इसके ज़रिए हम पीस को बहुत अच्छी तरह से प्रेजेंट प्रेजेंट कर सकते हैं और प्रेजेंटेशन के अंदर हमारा बहुत अहम किरदार अदा जो करती है, जो चीज़ सबसे अहम किरदार अदा करती है वो rendering है। तो काफ़ी टाइम से कुछ लोग मुझे, यानी कि कुछ नहीं बहुत से लोग मुझे rendering के बारे में पूछ रहे थे कि सर rendering के बारे में बताएं। तो इंशाअल्लाह ताला जो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैं rendering खुद किस तरह से करता हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, और rendering की कौन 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 सी ऑप्शंस हैं या rendering की विंडो के अंदर जो जो सी ऑप्शंस हैं वो स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह एक एक करके आपको सिखाऊंगा। पहले हम rendering के बारे में सीखेंगे कि rendering क्या होती है, इसको किस तरह से किया जाता है और इसको करने के क्या फ़ायदे हैं। ये मैं आपको डिटेल से कंप्यूटर स्क्रीन पर जाके बताऊंगा। अभी मैं सिर्फ आपको इतना ही बताऊंगा कि rendering जो है पीस को प्रेजेंट करने में बहुत अहम किरदार हमारी अदा करती है, ठीक है। तो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा और अपना पर्सनल खुद एक्सपीरियंस, जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है वो आप आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि मैं rendering कैसे करता हूं और किन किन ऑप्शनों को यूज़ करते हुए मैं rendering करता हूं और एच डी rendering कैसे करता हूं। तो हम बिना टाइम ज़ाया करें अपने लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ चलते हैं और वहां जाके हम देखते हैं कि rendering किस तरह से की जाती है, और वीडियो को इधर ही लाइक कर दीजिएगा।
तो यहाँ से मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ आ चुका हूँ, ठीक है। और यहाँ से मैंने matrix ऑन किया हुआ है अपना। तो सबसे पहले तो हमें एक प्रोजेक्ट चाहिए जिसको हमने रेंडर करना है, ठीक है। तो रेंडर के लिए हमें प्रोजेक्ट चाहिए, तो वो प्रोजेक्ट मैं यहाँ से ही, जो प्रोजेक्ट बैग है मेरा, यहाँ से मैं निकाल लेता हूँ, ठीक है। कोई भी प्रोजेक्ट मैं निकाल लेता हूँ जिसको मैंने रेंडर करना है। तो यहाँ पे पहले मैं देखता हूँ कि जो मुझे अच्छा लगेगा रेंडर प्रोजेक्ट वो मैं निकाल लूँगा यहाँ पे, ठीक है। और वो मैं यहाँ से ये रिंग निकाल लेता हूँ, ठीक है। ये वाली रिंग, ये रिंग पहले मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ और यहाँ से इसको मैं बंद कर देता हूँ, ओके। उसके बाद अब हम यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ से मैं इस रिंग को, यानी कि रिंग रेल जो है, इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ से इसको प्लास्टिक व्यू करके आपको दिखा देता हूँ कि ये जो है हमारे पास क्या चीज़ बनी हुई है, किस तरह की अंगूठी बनी हुई है, ठीक है। ये देखें, तो अब हम इसको रेंडर करना सीखेंगे कि इसको हम रेंडर कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमने क्या करना है, हम पहले यहाँ पे ये देखें, ये लिखा हुआ है रेंडर, तो हमने इस पर क्लिक करना है। यहाँ से क्लिक करने के बाद उसके बाद सबसे एंड में देखें लिखा हुआ वी रे स्टाइल, ठीक है, इस पर हमने क्लिक करना है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे ये विंडो आ जाएगी। अब इस विंडो को कैसे यूज़ करना है मैं आप लोगों को ये बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमने सबसे पहले इसके पीछे जो है ना एक सरफेस बनानी है जिसे हम प्लेस कहते हैं, यानी बैकग्राउंड कलर जो होता है हमारा वो हमने लेकर आना है। तो उस वो हमने कैसे लेकर आना है, उसको लाने का क्या तरीका कार है, वो यहाँ से सबसे पहले हमने ये देखें, ये ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है ये क्रिएट ग्राउंड प्लेन, ठीक है, इस पर हमने क्लिक करना है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये देखें पीछे की तरफ एक सरफेस ऑटोमेटिक बन के आ जाएगी।
या मैं आप लोगों को एक पॉइंट क्लियर करता जाऊं कि अगर ये सरफेस आप लोग यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं और ये सरफेस आपको सामने नहीं आती, तो आपने सबसे पहले ये ऑप्शन देखनी है कि जो वाइट लेयर है ये बंद ना हो, क्योंकि ये वाली सरफेस जब भी आएगी वाइट लेयर में आएगी, इसके अलावा किसी लेयर में नहीं आएगी। जैसे ये मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने वाइट लेयर बंद करता हूँ यहाँ से, तो ये देखें जैसे मैंने वाइट लेयर बंद की सरफेस मेरी ख़त्म हो गई। अब मैं यहाँ से इसको ऑन करता हूँ तो ये देखें वाइट सरफेस वापस आ गई। अब मैंने क्या करना है, यहाँ से इसको मैं ऐसे लॉक कर देता हूँ, ये मैंने लॉक कर दिया, अब ये मेरी सरफेस सेलेक्ट नहीं होगी। तो अब हमने सबसे पहले क्या करना है, इसका हमने जो है पहले जो ग्रीन कलर है हमारा, ठीक है, ये ग्रीन कलर जो है इसको अब हमने सबसे पहले यहाँ से राइट क्लिक करना है, ठीक है। पहले मैं क्या करता हूँ, इस जाली को मैं अलहदा कलर कर देता हूँ, ठीक है, ये जाली इसको हम अलहदा कलर कर देते हैं ताकि जाली को अलहदा कलर कर लेते हैं हम, और बाकी पीस को अलहदा कलर कर लेंगे ताकि वो आपको अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, ये देखें सबसे पहले तो इसकी ये पोजीशन रखते हैं ताकि जाली भी हमारी वजाहत से नज़र आ जाए और ये बाकी जो हमारा काम है वो भी वजाहत यानी कि वजाहत से नज़र आ जाए। अब मैंने क्या करना है, यहाँ से इस कलर पे राइट क्लिक करता हूँ, ठीक है, ये देखें सारा सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है yellow gold, white gold, silver, rose gold, platinum, ठीक है, ये देखिए प्लाटिनियम, ग्रीन गोल्ड, जो आपको दिल करे आपने यहाँ से वो कलर सेलेक्ट करना है। लेकिन मैं यहाँ पे देखें जो मेरा अपना पर्सनल है एक्सपीरियंस जो मैंने आपको बताया कि जो मैं किस तरह से rendering करता हूँ आप लोगों के साथ वो शेयर करूँगा। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ रेड गोल्ड, इसको पहले मैं यहाँ ले आता हूँ पकड़ के विंडो को ना इस जगह पे, ठीक है, ताकि बड़ा हो जाए और क्लियर नजर आए आपको। तो यहाँ से क्लिक करने के बाद यहाँ से कोई भी कलर आप क्लियर यहाँ से सिलेक्ट कर लें, जैसे यहाँ से कर लें, ये कर लें, लेकिन जो मैं करता हूँ वो ये वाला, ठीक है। ये देखें सबसे एंड में एक दो तीन चार चौ पाँचवीं लाइन में यहाँ पे चौथे नंबर की जो ऑप्शन है मैं इसको क्लिक कर यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ जो मैं करता हूँ, ठीक है। उसके बाद इसको यहाँ से प्ले करता हूँ तो ये देखें ये आपको प्ले, ये यहाँ पे प्ले हमारा कलर जो है इसको ग्रीन यानी कि ये वाला गोल्ड कलर आ चुका है। अब हमने क्या करना है, यहाँ से जाली पे सेलेक्ट करना है जाली को। अब यहाँ से हम वाइट गोल्ड में जाते हैं, रोज़ गोल्ड में जाते हैं, वो हमारी मर्जी है जो मर्जी हम कर लें। यहाँ पे जाते हैं, ये देखें ये लिखा हुआ है मटेरियल एडिटर, ये है हमारी बेसिकली रवे। रवों को कलर देने के लिए हम यहाँ पर आते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि रवों को कलर देने के लिए हम यहाँ पे आएंगे और रवों को ही कलर दिया जाएगा और किसी चीज़ को कलर नहीं दे सकते, ऐसा नहीं है। यहाँ पर आके हम रवों वाला कलर भी जाली को दे सकते हैं, मटेरियल को दे सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको ये पीच कलर सेलेक्ट करता हूँ और जाली को मैं पीच कलर सेलेक्ट करके यहाँ से प्ले कर देता हूँ, तो मेरी जाली पीच कलर में आ चुकी है। अब मैंने क्या करना है, यहाँ से ये वाला जो बड़ा स्टोन है इसको मैंने सेलेक्ट करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करा, ये स्टोन मेरा सेलेक्ट हो गया। अब मैं यहाँ से स्टोन्स में चला जाता हूँ, ठीक है, यहाँ से मैं स्टोन्स में चला गया। अब मैंने क्या करना है, यहाँ से मेरे सारे स्टोन्स ये देखिए आ चुके हैं यहाँ पे। ओके, अब मैंने कोई भी स्टोन जो अच्छा लगे, जो अच्छा कलर मुझे लगे वो मैंने सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ से कर लेता हूँ, नीचे आके ग्रीन कर लेते हैं। चलो मैंने यहाँ से ये ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है, ये ग्रीन कलर सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पे जो बाहर वाले हैं नगीने, इनको मैंने सेलेक्ट करना है, ये वाला कलर, यहाँ पे राइट क्लिक किया, ये कलर आगे सेलेक्ट हो गया। अब इसको मैं यहाँ से नीचे आके ये वाला कलर दे देता हूँ, ठीक है, ये वाला कलर मैंने दे दिया।
उसके बाद जो ये वाले साइड वाले नगीने हैं इनको यहाँ से सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद इसको मैं कोई और कलर दे देता हूँ, जैसे कि यहाँ से हम इसको ये वाला कलर दे देते हैं, ठीक है। ये वाला कलर सेलेक्ट किया, ये कलर दे देते हैं, ठीक है। आपको जो अच्छा कलर लगे आपने वो कलर सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि जो बेसिकली अच्छे कलर लगते हैं वो ये भी होते हैं, लेकिन आपकी मर्जी है, आपको जो अच्छा कलर लगे आपने यहाँ से वो सेलेक्ट करना है। बहुत सारे कलर हैं यहाँ पे। अब ये हमारा पीस भी सिलेक्ट हो चुका है और स्टोन्स को कलर भी आ चुके हैं। अब रह गई हमारी पीछे की सरफेस, ठीक है। तो यहाँ से इसको मैं करता हूँ अनलॉक और सरफेस को मैं करता हूँ सिलेक्ट। सरफेस मैंने सेलेक्ट कर ली। उसके बाद अब हमने क्या करना है, यहाँ से अब ये देखें इस पर चले जाएं, यहाँ पे लिखा हुआ है मटेरियल एडिटर। अब ये देखें ये सरफेस, ये सरफेस को कलर देने के लिए आप जो मर्जी यहाँ से सरफेस सेलेक्ट कर लें, यहाँ पे जाके सरफेस सेलेक्ट कर लें, यहाँ पे सरफेस सेलेक्ट कर लें, जो आपका दिल करे, जैसा दिल करे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। जहाँ से आपको दिल करे वहाँ से आपने सेलेक्ट करना है और कलर दे देना है। एक एक करके आप पहले उसको चेक करते जाएं कि कौन सा कलर अच्छा लगेगा कौन सा नहीं। यहाँ से सेलेक्ट कर लें, ये सेलेक्ट कर लें, जो आपको अच्छा लगे। मैं जो बेसिकली करता हूँ वो यहाँ पे जाके, जो मैं खुद करता हूँ पर्सनली, यहाँ जाके मैं ये वाला कलर सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, जो मैं करता हूँ, और ये वाला भी करता हूँ, उसके बाद ये वाला भी करता हूँ। लेकिन ये वाला कलर सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से प्ले नहीं करता, बल्कि ये वाला कलर सेलेक्ट करने के बाद मैं इन कलरों के ऊपर क्लिक करता हूँ कि यहाँ से कलर जब सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पर भी कलर चेंज होगा, ठीक है, जो मैं अपना पर्सनल खुद यूज़ करता हूँ। उसके बाद जैसे मैं आपके सामने कर रहा हूँ, यहाँ पे जो मुझे अच्छा कलर लगेगा वो मैं सेलेक्ट करूँगा। जैसे मैंने ये किया, अब मैंने यहाँ से इसको प्ले कर दिया, ठीक है। तो अब इसको ये वाला कलर नहीं आएगा, जो यहाँ पे मैंने कलर सेलेक्ट करके प्ले किया है ना ये वाला, अब इसको पीछे सरफेस को ये वाला कलर आएगा, ठीक है। और ये सारे आप सरफेसों को भी दे सकते हैं कलर, नगीनों को भी दे सकते हैं, रवों को भी कलर दे सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि रवों को यहाँ से ही कलर देना है, ये वाला कलर भी आप रवों को दे सकते हैं, यहाँ से भी आप दे सकते हैं, यहाँ से भी दे सकते हैं, जैसे आपको दिल करे, जो सूटेबल हो, जो अच्छी लगे आपको, वो आपने यहाँ से सेलेक्ट करनी। सरफेस को कर दें, नगीनों को कर दें, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं नहीं सर यहाँ से ही सिलेक्ट करना चाहिए, यानी कि यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और रवों को कलर देना है तो इससे सिलेक्ट करेंगे तो क्या होगा, या सिलेक्ट करेंगे तो नहीं कलर आएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। आप रवों को चाहे यहाँ से कलर दे दें, यहाँ से दे दें, स्टोन्स को चाहे यहाँ से कलर दे दें कोई सा भी पकड़ के, और रवों को यहाँ से कोई कलर दे दें, सरफेस को कलर देना चाहे सरफेस को सरफेस को स्टोन वाला कलर दे दें यहाँ से सिलेक्ट करके। अगर सरफेस को बीड्स में से यानी कि रवों वाला कलर सरफेस को देना तो वो भी दे सकते हैं, कोई इतना इशू नहीं है। अब ये हमारा सारा यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है, ठीक है। अब हमने इसकी पोजीशन सेट करनी है कि यार यूँ पोजीशन हमें अच्छी लगेगी, ऐसे अच्छी लगेगी या ऐसे अच्छी लगेगी। जिस पोजीशन में हमें ये नज़र आए रिंग कि हमें इसका जाली भी और ये इसका जो पोजीशन है वो भी अच्छी लगे, वहाँ पे हमने इसको ऐसे रखना है, ठीक है। उसके बाद अब हमने यहाँ पे क्या करना है, ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है six forty multiply by four eighty, ठीक है। ये वैल्यू उसकी बाय डिफ़ॉल्ट आती है यहाँ पे। अगर इसी वैल्यू के ऊपर रख कर मैं इसको rendering करूँगा तो यहाँ पे छोटी सी rendering होती हुई आपको नजर आएगी, एच डी rendering नहीं आएगी। मैं आपको अभी करके दिखा देता हूँ।
देखिए जैसे ये है, अब ये देखें ये लिखा हुआ है रेंडर एक्टिव व्यू, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने रेंडर एक्टिव व्यू पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखें rendering स्टार्ट हो जाएगी। और ये देखें बिल्कुल छोटी, यानी कि इस विंडो के अंदर, इस फ्रेम के अंदर ये rendering हमारी हो रही है, ठीक है, छोटे फ्रेम के अंदर। और अगर आप इसको यहाँ से रोकना चाहें तो रोक भी सकते हैं। जैसे मैंने इस पर लेफ्ट क्लिक करा तो ये देखें ये रुक गए, उसके बाद यहाँ से इसको क्रॉस कर दिया हमने, ठीक है। तो ये देखा आपने, जब मैंने इस वैल्यू के ऊपर rendering स्टार्ट की तो किस यानी कि शेप के अंदर और कितनी छोटी rendering आ रही थी, ठीक है। तो इसको और भी हम अच्छा और बेहतर कर सकते हैं। उसका तरीका कार मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने इसको और बेहतर करना तो इसका डुप्लीकेट निकाल, पहले इसको ग्रुप करें, यहाँ से इसका डुप्लीकेट निकाल लें ऐसे, ठीक है, और बेशक बाद में उसको ऐसे कर लें, इस तरह से रोटेट करें, ठीक है, और उसके बाद इसको यहाँ पर ले आएँ, इस रुख में रख लें, वो आपकी मर्ज़ी है जैसे आप रखना चाहें, यहाँ पे ऐसे रख लें और ऐसे कर लेंगे, ठीक है। ये चीज़ इस तरह से रख के अब यहाँ पे जो वैल्यू मैं लिखता हूँ, जो rendering यानी कि जो वैल्यू पे rendering मैं करता हूँ वो अब यहाँ पे लिखते हैं हम, ठीक है। तो अब वो वैल्यू मैं यहाँ पे डालता हूँ जो मैं लिखता हूँ, ठीक है, जिस वैल्यू के ऊपर मैं rendering करता हूँ वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ जहाँ सिक्स फोर्टी लिखा हुआ है यहाँ हम लिख देते हैं nineteen twenty multiply by four eighty की जगह हम लिख देते हैं वन थाउजेंड, ठीक है। इस वैल्यू के ऊपर मैं अपनी rendering करता हूँ, ठीक है। और इससे नीचे आपकी मर्जी है, वो आप करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ बहुत से आपको रेशियोज नज़र आ जाएंगी, जो आपको अच्छी लगी, जो आप सेलेक्ट करना चाहें यहाँ से नीचे जाके सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई इसमें इतना इशू नहीं है। लेकिन जो मैं जिस पे मैं rendering करता हूँ वो ये वाली वैल्यू, ठीक है, उन्नीस सौ बीस मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड, ठीक है। अब जब मैं इसके ऊपर इस वैल्यू के ऊपर रखकर यहाँ से ये रेंडर जो है एक्टिव करूँगा, रेंडर एक्टिव व्यू को करूँगा क्लिक, तो उसके बाद देखिएगा जो हमारी रेंडर की वीडियो है वो थोड़ी सी वीडियो यानी कि जो इसका इमेज साइज़ है वो बड़ा आएगा हमारे पास। ये देखें अब ये एच डी में आएगा हमारे पास और बड़ा भी आएगा, ठीक है। मैं इस पर लेफ्ट क्लिक करता हूँ, उसको छोड़ता हूँ। अब यहाँ से ये देखें इसको मैं बड़ा करता हूँ, इसको छोटा भी कर लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ ले आता हूँ वापस, ठीक है। और ये देखें अभी हमारा कितना बड़ा, कितनी बड़ी रेशियो के अंदर, कितने बड़े फ्रेम के अंदर ये हमारी यहाँ पे rendering स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो जब इस वैल्यू के ऊपर आप लिखेंगे तो ये कुछ इस तरह से स्टार्ट होगी, इससे ऊपर की वैल्यू लिखेंगे तो इससे भी ज़्यादा हमारी rendering जो है वो यानी कि बड़े फ्रेम के अंदर आएगी। लेकिन जो जैसे मैंने आपको बताया कि मैं जो अपने मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस है जिस रेशो के ऊपर मैं rendering करता हूँ वो यही है उन्नीस सौ बीस बाय वन थाउजेंड, ठीक है। और इसके साथ साथ अभी आप लोगों के लिए बस इतना ही, मज़ीद अभी आप लोगों को और बताऊंगा इसके बारे में कि rendering की और ऑप्शन ऑप्शन कौन कौन सी हैं और जो ये हमारी जो यहाँ सारी विंडोज़ ये जो हैं इसके अंदर क्या क्या काम होता है rendering की। सिर्फ यही नहीं, ये वाली जो मैंने आपके सामने ओपन की थी ये नहीं, इसके अलावा जो ये ऑप्शन है इसके बारे में भी आप लोगों को बताऊँगा। लेकिन अभी बस इतना ही बताना था। लेकिन अभी हम यहाँ पर रुकते हैं जब तक हमारी ये यानी कि rendering हो रही है, तो हम यहाँ थोड़ा सा वेट कर लेते हैं।
इसके साथ साथ आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि अगर आप यहाँ पे सरफेस के अंदर कोई नाम लिखना चाहें तो वो भी लिख सकते हैं। वो कैसे लिख सकते हैं वो आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ से इसको मैंने लॉक किया हुआ है। अब आप यहाँ से जाएँ सरफेस सॉलिड में और यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करके अगर यहाँ पे आप कुछ भी लिखना चाहें, जैसे कि मैं रिंग लिख देता हूँ, R I N G ring, ठीक है। मैं वैसे रफली लिख रहा हूँ और यहाँ कर्व के ऊपर क्लिक हुआ हुआ है, मैं यहाँ सरफेस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से ओके कर देता हूँ। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पे ये रिंग भी लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया मेरे पास। इसको मैं करता हूँ ग्रुप, ठीक है, और इसको मैं ग्रुप करने के बाद थोड़ा सा ऊपर लाता हूँ यहाँ पर ऐसे, और यहाँ लाने के बाद इसको मैं कलर दे देता हूँ यहाँ से ये गोल्डन, ठीक है। ये मैंने कलर दे दिया इसको ये वाला। अब जब मैं इसको rendering स्टार्ट करूँगा दोबारा से तो हमारे साथ जो ये रिंग है ये भी rendering होगी। इसके अलावा और भी कुछ अगर आप यहाँ पे लिखना चाहें तो यह टेक्स्ट के ऊपर जाके क्लिक करके कोई भी लिख कर यहाँ सरफेस बना सकते हैं और उसको भी आप आराम से ईजिली rendering कर सकते हैं। तो मैं आपके सामने दोबारा से यहाँ पे rendering स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए जैसे मैंने इस पर क्लिक किया दोबारा हमारी rendering स्टार्ट हो गई। अब जो हमारी रिंग है वो भी हमारी बीच में आ जाएगी, जो हमने रिंग का नाम लिखा है, ठीक है, वो भी rendering यहाँ पे आ जाएगी। तो ये देखिए हमारी rendering यहाँ पे हो रही है स्टार्ट। तो हम यहाँ थोड़ा सा, जब तक ये हमारी rendering हो रही है यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं, ठीक है। तो जैसी ही rendering होती है मैं आपको अभी यहाँ पे दिखाता हूँ। तो इसमें मैं लेफ्ट क्लिक करके इसको छोड़ देता हूँ और मैं भी यहाँ पे इसका थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो ये देखें यहाँ पर ये हमारी जो पिक्चर थी, जो रिंग थी जिसको हमने रेंडर करना स्टार्ट किया था, ये यहाँ पे rendering होके आ चुकी है। तो देखें कितनी स्मूथली और कितनी अच्छी यहाँ पे हमारे पास rendering होके आई है। आप इससे बेहतर भी इसको कर सकते हैं, ये तो मैंने सिर्फ आपको एक डेमो करके दिखाया है, ठीक है। आप जो ऑप्शंस मैंने इसके अंदर बताई हैं, जिस तरीके से मैंने बताई हैं, आप इसको और भी बेहतर और एच डी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि इन स्टोन्स को कोई और कलर दे दें, इसको कोई और कलर दे दें, ये जो जाली है इसको कोई और कलर दें, बाहर मटेरियल को कुछ और कलर दे के और बेहतर इसकी प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, ठीक है। देखिए जो rendering होती है ना, ये बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है हमारी प्रेजेंटेशन में, क्योंकि जब जितनी अच्छी rendering होगी और rendering करने के बाद जब किसी के सामने हम चीज़ को पेश करेंगे ना, तो फ़ौरन उसकी पहली लुक जो होगी वो देखते ही कहेगा यार चीज़ बहुत अच्छी है, और वो उसको ऑर्डर भी हमें देगा। अगर हम मेहनत बहुत सी कर लेते हैं, बहुत सारी चीज़ अच्छी बनाते हैं, लेकिन उसकी rendering अच्छी नहीं करते, तो देखने वाला कहेगा यार इसमें मज़ा नहीं आ रहा, और वो ऑर्डर भी हमें नहीं देगा। तो rendering बहुत अहम किरदार अदा करती है, इसलिए rendering जितनी हो सके उसको आपने अच्छे से अच्छा बेहतर करना है। लेकिन और यहाँ बता दूँ, जैसे मैंने ये रिंग लिखा है, ये ज़रूरी नहीं है मैंने यहाँ पे रिंग लिखा है तो आप रिंग ही लिखेंगे, आप कुछ और भी लिख सकते हैं। आप यहाँ पे सरफेस लिख दें, थ्री डी मॉडलिंग लिख दें, थ्री डी रिंग लिख दें, जो आपने प्रेजेंट करना हो आप वो यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको अब देखें ये हमारी rendering हो गई है। उसके बाद ये देखें ये ऑप्शन है सेव की, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये हमें ले जाएगा हमारे कंप्यूटर के अंदर। कंप्यूटर में जाने के बाद हम डेस्कटॉप पे क्लिक करते हैं यहाँ से यहाँ पे, और इसको कोई भी नाम दे देते हैं जैसे जीरो नाइन और एंटर कर देते हैं। ये मैंने एंटर किया तो हमारे पास पिक्स, ये पिक्चर जो है सेव हो गई। यहाँ से इसको मैं कर देता हूँ क्रॉस और आपको मिनिमाइज करके यहाँ से दिखा देता हूँ। ये देखें ये मैंने पिक्चर ओपन की तो यहाँ पे ये देखें ये मेरी पिक्चर यहाँ पे आ चुकी है रेंडर होके, ठीक है। तो इस तरह से rendering करते हैं, ठीक है। जो काफ़ी लोग मुझसे बार बार मैसेज करके पूछ रहे थे कि सर rendering कैसे करते हैं, तो rendering करने का ये तरीका कार है जो आप लोगों के सामने मैंने अभी किया है। तो I hope so कि आप लोग आप लोगों का जो कंसेप्ट होगा वो क्लियर हो गया होगा।
और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो भी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मैं जाने से पहले फिर आपको बता दूँ, जैसे मैंने रेंडर के अंदर आपको वी रे rendering करना बताया, उसके बाद ये जितने भी ऑप्शन हैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को इंशाल्लाह ये भी सिखाऊंगा। आज के लिए बस इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।